गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, हम रूसो पढ़ रहे थे। अब हम देखेंगे रूसो के सामाजिक समझौते के कारण। रूसो के जो हमने पहले देखी थी, प्राकृतिक अवस्था एक आदर्श अवस्था थी, जिसमें मनुष्य बड़े मासूम, निर्दोष, एक मासूम पंछी की तरह रहता था। और मनुष्य का स्वभाव भी निर्मल और शांत था। ऐसे स्वर्णिम युग को छोड़ने का कारण था कि मनुष्य में बुद्धि का विकास हो गया। और इसी बुद्धि के विकास के कारण मनुष्य जो पहले की घुमक्कड़ जीवन जिया करता था, वो उसने छोड़ दिया और एक स्थान पर वो संपत्ति की स्थापना करके रहने लगा और स्त्री पुरुष आपस में मिले और जिससे परिवार की उत्पत्ति हुई। मनुष्यों के अंदर संपत्ति की इच्छा जागृत होने लगी और इसी संपत्ति के कारण, संपत्ति की इच्छा के कारण मनुष्य में हिंसा और युद्ध की भावना का विकास हो गया। जैसा कि उसने 1755 में अपना जो लेख था संपत्ति के असमानता के कारण में उसने लिखा है, संपत्ति संबंधी सर्प मानव समाज में पैदा हो गया और उसकी सुख शांति काफुर हो गई। संपत्ति के कारण ही धनी और निर्धन का भेद पैदा हुआ और उसे उदात्त नेचर, नोबल सैवेज की स्वाभाविक समानता, स्वतंत्रता समाप्त हो गई। दास प्रथा जैसी बुराइयाँ हैं, वो पैदा हो गई। व्यक्तिगत संपत्ति ने प्राकृतिक अवस्था में शांति भंग करके एक ऐसी, ऐसे सभ्य कहे जाने वाले समाज को जन्म दिया, जिसने मनुष्य को मनुष्य की सादगी, ईमानदारी, समानता, परमार्थ की भावना छीन कर उसे इंसानियत का दुश्मन, संपत्ति का भूखा, स्वार्थी, घमंडी बना दिया। अतः सभ्यता, सभ्य समाज, विज्ञान आदि मनुष्य की दुश्मन है। रूसो के अनुसार सभ्यता की वृद्धि के कारण, जैसे कि उन्होंने सत्रह सौ इक्यावन के अंदर डिज़ाइन एकेडमी ने जो निबंध प्रतियोगिता आयोजित की थी, उसमें कहा था कि सभ्यता की वृद्धि के कारण दरिद्रता, शोषण, हत्या, बीमारी बढ़ती चले गई। युद्ध और तनाव ने मनुष्य को हिंसक बना दिया। और अब जो रूसो की प्राकृतिक अवस्था है वो होप्स जैसी हो गई। रूसो के अनुसार संपत्ति के प्रादुर्भाव से मनुष्य की स्वतंत्रता परतंत्रता में बदल गई, जिसका लक्ष्य करके वह कहता है, कि मनुष्य स्वतंत्र उत्पन्न होता है, परंतु सर्वत्र बेड़ियों में जकड़ा हुआ है। ये कोटेशन याद कर लेना, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट कोटेशन है, दोबारा बोल रही हूँ। मनुष्य स्वतंत्र उत्पन्न होता है किंतु सर्वत्र बेड़ियों में जकड़ा हुआ है। ये शब्द किसके हैं? ये बहुत बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसका उत्तर होगा रूसो। इसका अभिप्राय ये है कि मनुष्य को स्वतंत्र एवं स्वाधीन होना चाहिए, यही उसके लिए सर्वोत्तम दशा है। किंतु समाज के नियम, रूढ़ियाँ और प्रतिबंध उसे दास बना रहे हैं। संक्षेप में मनुष्य की बेड़ियाँ मनुष्य को व्याकुल करने लगी और उससे मुक्ति प्राप्त करने के लिए उसने सामाजिक समझौता कर राज्य को बनाया। रूसो का स्पष्ट मत है कि मनुष्य ने स्वयं अपनी खुशियों का, समानता, स्वतंत्रता का गला घोंटा है। रूसो ने कहा था, प्रकृति की ओर लौटो, ये भी याद कर लेना। प्रकृति की ओर लौटो शब्द किसके हैं? रूसो के। रूसो की इस बात का निश्चय हो चुका था कि नागरिक समाज से प्राकृतिक अवस्था की ओर लौटना असंभव है। अब वह प्रकृति की ओर लौट चलने का आह्वान नहीं देता। अब हम देखेंगे सामाजिक समझौता तथा राज्य का स्वरूप। युद्ध और संघर्ष के वातावरण का अंत करने के लिए रूसो सामाजिक समझौते की कल्पना करता है। सभी व्यक्ति एक स्थान पर एकत्रित हुए और उनके द्वारा संपूर्ण अधिकारों का समर्पण कर दिया, किंतु अधिकारों का यह समर्पण किसी व्यक्ति विशेष के लिए नहीं, वरन संपूर्ण समाज के लिए है। अब रूसो ने कैसा समझौता बताया वो देखते हैं कि जो सारे मनुष्य हैं वो एक जगह इकट्ठे हो गए और अपने सारे अधिकार त्याग दिए। अधिकार किस व्यक्ति को त्यागे? पूरे समाज को त्यागे, किसी एक व्यक्ति विशेष के प्रति नहीं त्यागे। जैसे होब्स ने तो कहा था एक व्यक्ति राजा है, तो व्यक्ति ने अपने सारे अधिकार उस राजा को त्याग दिए, पर रूसो ऐसे एक व्यक्ति के त्याग की बात नहीं करता। रूसो के अनुसार मनुष्य ने आपस में एक समझौता किया। इस समझौते में सभी व्यक्तियों ने भाग लिया। प्रत्येक व्यक्ति अपने अधिकारों को किसी व्यक्ति विशेष को अर्पित नहीं करता, वरन समाज को अर्पित करता है। इसे उन्हें उदाहरण के रूप में समझाया, ए बैस है, ये आदमी है, उनके अधिकार हैं और उसे वो सामूहिक रूप से सौंप देता है। समझौता करने वाला प्रत्येक व्यक्ति के व्यक्तिगत व्यक्तित्व के स्थान पर समूह बनाने की इस प्रक्रिया में एकदम एक नैतिक और सामूहिक निकाय का जन्म होता है। उतने ही सदस्यों से मिलकर बना है जितने के उसमें मत होते हैं। समस्त मनुष्यों से बने संगठन से सार्वभौमिक व्यक्ति को पहले नगर कहते हैं, अब उसे गणराज्य कहते हैं। सामाजिक समझौते के द्वारा निर्मित राज्य को सामान्य इच्छा कहा जाता है। संप्रभु की अभिव्यक्ति है, मतलब संप्रभुता शक्ति के लिए भी उन्होंने सामान्य इच्छा शब्द का प्रयोग किया है। तो जो रूसो की संप्रभुता है उसे जनप्रिय संप्रभुता कहते हैं। अब ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आएगा। देखो, लोक की संप्रभुता कैसी है? निरंकुश है। सॉरी, होब्स की संप्रभुता कैसी है? निरंकुश है। लोक की संप्रभुता कैसी है? सीमित है। और रूसो की संप्रभुता कैसी है? जनप्रिय संप्रभुता है, मतलब जिसमें सारी जनता की सहमति इच्छा है। यह लोकतंत्र की आधारशिला है।